सर अब कब तक उमीद की जा सकते हैं कि लालू यादब को जमानत मिल चुकी है राची हाई कोट ने अब से थोड़ी देर पहले ही लालू यादब को जमानत दी है अब लालू यादब की जेल से बाहर आने का इंदजार हो रहा है लेकिन लालू के वकील और कानूरी जानकारों के मुताबिक जेल से बाहर आने में लालू को थोड़ा वक्त लगेगा लालू यादब के पकील प्रभात कुमार ने कहा है कि कोट की तरफ से जमानत पर दिया गया आदेश निकलने के बाद उसे जेल प्रशासन के पास भेजा जाएगा जेल प्रशासन इसे एम्स प्रबंदन के पास भेजेगा उसके बाद लालू प्रसाद यादब बाहर आ जाएगे हाला कि यह लालू यादब के डॉक्टरों के उपर नेर्भर करेगा कि उन्हें अस्पता से फिलहाल जुट्टी मिलेगी या नहीं लेकिन सुत्रों की माले तो लालू यादब को जेल से बाहर आने में दो से तीन दिन का वक्त लग सकता है संभाव है कि लालू यादब सोंबार या फिर मंगल बार को जेल से बाहर आप आए क्या कुछ हुआ क्या कुछ का चला है अधा संटेंस हो गया है अधा संटेंस नहीं हो गया है पांस साल की सजा थी तीस मेना की जोड़ा अब कब तक उमीद की जा सकते हैं कि लालू पर सादो बाहर रहेंगे तुजडे वेटनेश दे तक बाहर रहेंगे फिलाल लालू यादव दिल्ली एम्स में अपना इलाज करा रहे है लेकिंग वो जेल कस्टोडी में लिहाजा जमानत के आदेश के बाद पूरी प्रक्रिया होने तक उन्हें इंतिजार करना होगा राची हाई कोट के न्याधीश अपरेश कुमार की अदालत ने लालो यादव को जमानत दी है लालो यादव की तरफ से डुरंडा ट्रेजरी से अवैद निकासी के मामले में सजा का आइलान होने के बाद जमानत याजिका दायर की गई थी लालो यादव की जमानत याजी का पर राची हाई कोट में कुल चार दफे सुनवाई की पिछली सुनवाई में कोट ने CBI को कहा था कि वह जमानत को लेकर अपना स्टैन क्लियर करे CBI ने इस मामले में जवाब भी दिया लेकिन कोट ने लालो यादव के वकीलों के तर्गों को सही माना और 42 हफते की सजाब पूरी करने के आधार पर लालो यादव को जमानत दे दी आपको इडिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बता है साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जब ही सब्सक्राइब कर दे साथ ही अगरे वीडियो फेस्बूक के माधियम से देख रहे हैं तो पेच को फॉलो करें धन्यवाद